नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, आज हम नीम के फ़ायदों के बारे में बताने वाले हैं। अगर आप रोज़ नीम की पत्ती चबाते हैं तो इससे होने वाले शानदार फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। आयुर्वेद में नीम को कमाल की औषधि माना गया है। कई स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करने में इसका इस्तेमाल कारगर माना गया है। नीम एक ऐसा पौधा है जिसका प्रत्येक भाग स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानियों को दूर करने में काम आता है। नीम के पत्ते, टहनियाँ, छाल, बीज, फल या फूल का उपयोग पारंपरिक आयुर्वेदिक उपचार विभिन्न बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता है। आज हम आपको नीम के पत्तों को रोज चबाने के फायदे के बारे में बताने वाले हैं। आयुर्वेद के अनुसार नीम का पत्ता हमारे वात या न्यूरोमस्कुलर विकारों को संतुलित करने में विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। नीम के पत्ते एंटीमाइक्रोबियल, एंटीवायरल और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होते हैं। इन्हें चबाने से प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होती है। यह पत्ते मुक्त कणों से होने वाले नुकसान को रोक सकते हैं, जिससे आम फ्लू से लेकर कैंसर या हृदय रोग जैसी कई बीमारियों का खतरा कम हो सकता है। नीम के पत्ते बैक्टीरिया को नष्ट कर सकते हैं और आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकती है। लीवर के लिए नीम के पत्ते को बहुत अच्छा माना गया है। यह पाचन को स्वचालित रूप से बढ़ाता है। प्रत्येक दिन नीम का सेवन आंतों के क्षेत्र में मौजूद अतिरिक्त बैक्टीरिया को खत्म करता है और आपके बृहदांत्र को साफ रखता है। इससे आपको पाचन को बेहतर बनाने में मदद मिल सकती है। स्किन के लिए नीम बहुत लाभकारी माना गया है। नीम के पत्तों का सेवन विषाक्त पदार्थों को दूर कर सकता है। नीम के पत्ते के सेवन से रक्त शुद्ध होता है, जिससे हमें शुद्ध स्किन मिलती है। नीम के पत्ते में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो संक्रमण, जलन और त्वचा की किसी भी तरह की समस्याओं को दूर करने में बहुत असरदार होते हैं। कीड़े के काटने, खुजली, एक्जिमा, रिंग कीड़े और कुछ हल्के त्वचा रोगों के इलाज के लिए नीम के पत्ते और हल्दी के पेस्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है।